आज हम वर्ग सात के इंटीजर्स यानी पूर्णांक के प्रश्नावली एक दशमलव एक को हल करने जा रहे हैं। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित पूर्णांकों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आरोही क्रम अर्थात बढ़ता हुआ क्रम, अर्थात छोटे से बड़े की ओर हमें इसे इन्हें व्यवस्थित करना है। तो आइए करते हैं हम लोग व्यवस्थित। प्रश्न संख्या एक का एक, ये है माइनस बीस, पंद्रह, तीन, शून्य, माइनस चार और पांच। आरोही क्रम। तो इसमें सबसे छोटा कौन सा है? माइनस बीस, और इसके बाद यानी इससे बड़ी माइनस चार, और इससे बड़ी शून्य, इससे बड़ी तीन, और फिर पांच, और सबसे बड़ी यहां पर है पंद्रह। तो ये आरोही क्रम में व्यवस्थित हो गया। अब इसी प्रश्न नंबर एक का दूसरा नंबर, माइनस सैंतीस, चौंतीस, माइनस एक सौ दो, शून्य, माइनस बावन, माइनस चार, माइनस पांच और सात। आइए इसे भी आरोही क्रम में सजाते हैं। इनमें सबसे छोटी कौन सी है? माइनस एक सौ दो, और फिर इससे छोटी माइनस बावन, माइनस बावन, और फिर इससे छोटी माइनस चौंतीस, सॉरी माइनस सैंतीस, माइनस सैंतीस, और फिर इससे छोटी हो जाएगी माइनस फाइव और माइनस फोर, और इसके बाद शून्य, और शून्य से बड़ी कौन सी है यहाँ? सात, और सबसे बड़ी हो जाएगी चौंतीस। ये आरोही क्रम में हो गया। अब हम प्रश्न संख्या दो देखते हैं।
तो प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित पूर्णांकों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही क्रम अर्थात घटता हुआ क्रम, अर्थात बड़े से छोटे की ओर। तो इसका पहला प्रश्न है बीस माइनस दो, शून्य, माइनस पांच, पंद्रह, ग्यारह। अवरोही क्रम। तो इस इन पूर्णांकों में सबसे बड़ी कौन सी पूर्णांक है? ये बीस, और फिर इससे छोटी पंद्रह, इससे छोटी ग्यारह, और ग्यारह से छोटी कौन सी है? शून्य, और इससे छोटी माइनस दो, और इससे भी छोटी माइनस पांच। तो ये हमारा अवरोही क्रम में व्यवस्थित हो गया। अब इसी का मैं दूसरा प्रश्न, ये है माइनस इकतीस, एक सौ इक्कीस, माइनस निन्यानवे, चौवन, शून्य, माइनस तीन। अवरोही क्रम। इसमें सबसे बड़ी कौन सी है? 121, और फिर इससे छोटी ये चौवन, और इससे छोटी कौन सी नजर आ रही है? शून्य, और इससे छोटी माइनस तीन, और इससे छोटी माइनस, ये माइनस है, माइनस इकतीस, और सबसे छोटी यहाँ है माइनस निन्यानवे। तो ये भी अवरोही क्रम में व्यवस्थित हो गया। प्रश्न संख्या तीन, उपर्युक्त संकेतों में छोटे, बड़े और बराबर से निम्नलिखित रिक्त स्थानों को भरिए। तो आ, हमें इन बॉक्सों में बड़े, छोटे और बराबर के संकेत भरने हैं। तो इसके लिए हमें यह जानना होगा कि बायां पक्ष का मान क्या है और दायां पक्ष का मान क्या है, तभी हम निर्णय कर पाएंगे कि इन दोनों में से कौन बड़ी है और कौन छोटी, अथवा दोनों बराबर है। तो आइए इसे हल करते हैं। प्रश्न संख्या तीन का पहला, तो इसका एलएचएस है माइनस आठ जोड़ माइनस पाँच, तो ये हमारा हो जा रहा है माइनस तेरह, और आर एच एस है आ, ये है माइनस आठ और माइनस पाँच, तो ये माइनस आठ माइनस पाँच ये पुनः हो गया माइनस तेरह, अर्थात इसका बायां पक्ष भी माइनस तेरह है और दायां पक्ष भी माइनस तेरह है, अर्थात दोनों बराबर है, तो यहां पर बराबर का चिन्ह हो गया। अब प्रश्न संख्या दो, प्रश्न संख्या दो में इसका एल एच एस ये है माइनस तीन जोड़ सात जोड़ माइनस बारह, तो यहां हो गया माइनस तीन जोड़ सात माइनस बारह बराबर माइनस पंद्रह जोड़ सात, अर्थात ये हो गया माइनस आठ। अब इसका आर एच एस, इसका आर एच एस है सत्रह घटाओ आठ जोड़ माइनस उन्नीस, अर्थात सत्रह घटाओ आठ माइनस उन्नीस, तो ये हो गया सत्रह घटाओ सत्ताईस यानी माइनस दस। तो माइनस आठ और माइनस दस, इसमें बड़ी कौन है? माइनस आठ, तो निश्चित रूप से इसका एल एच एस बड़ा है। तो यहां हम इस तरह का चिन्ह देंगे। इस तरह का चिन्ह का अर्थ यह है कि इस तरफ जो रहता है वो बड़ा रहता है और तीर के निशान की तरफ जो होता है वो छोटा होता है। चलिए अब प्रश्न संख्या तीन, इसका एल एच एस ये है thirty nine plus minus twenty four minus minus fifteen equal to thirty nine, ये ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो ये माइनस हो गया थर्टी फोर और ये माइनस माइनस प्लस हो गया तो ये प्लस फिफ्टीन। तो इन दोनों धनात्मक को जोड़ देते हैं, उनचालीस और पंद्रह को, नौ पांच चौदह, हाथ में रहा एक, तीन और एक चार और एक पांच चौवन, घटाओ चौबीस, तो ये आ गया हमारा तीस। अब इसका आर एच एस, अब इसका आर एच एस लेते हैं, तो इसका आर एच एस है छत्तीस plus minus fifty two minus minus छत्तीस, तो ये हो गया छत्तीस माइनस बावन और प्लस छत्तीस। तो ये हो गया, ये दोनों धनात्मक को जोड़ेंगे तो बहत्तर घटाओ बावन, यानी ये आ गया बीस। तो यहाँ हमारा एलएचएस बड़ा है और आरएचएस छोटा है, तो यहाँ पर हमारा चिन्ह हो जाएगा ये, अर्थात इधर बड़ा है और इधर छोटा है। अब ये चौथा नंबर प्रश्न है, इसका एलएचएस, तो ये हो जाएगा माइनस दो सौ एक जोड़ सेवेंटी नाइन जोड़ ये ये सिक्सटी थ्री। आइए इसे जोड़ते हैं, ये प्लस है, माइनस दो सौ एक जोड़ सेवेंटी नाइन जोड़ सिक्सटी थ्री, तो ये माइनस दो सौ एक और ये धनात्मक जो है इसे जोड़ देते हैं, नौ और तीन बारह का आ, दो, नौ तीन बारह का दो, हाथ में रहा एक, सात छः तेरह एक चौदह, और इसे हम घटाते हैं तो ग्यारह से दो या नौ और नौ से चार पाँच, माइनस फिफ्टी नाइन। अब इसका आरएचएस, इसका आरएचएस है माइनस दो सौ निन्यानवे जोड़ एक, एक सौ नवासी जोड़ इक्यावन, तो ये हो गया माइनस दो सौ निन्यानवे और जोड़ नौ और एक दस का शून्य, हाथ में रहा एक, आठ पाँच तेरह, एक चौदह का चार और एक एक ये दो, तो ये पुनः आ गया माइनस फिफ्टी नाइन, अर्थात इसका एलएचएस और आरएचएस दोनों बराबर है, तो यहाँ बराबर का चिन्ह आ जाएगा। और यहाँ हम देख रहे हैं चौदह घटाओ पांच जोड़ छह, तो धनात्मक को पहले जोड़ते हैं, चौदह और छह बीस, और बीस से पांच घटा देंगे तो ये इसका मान हो जा रहा है हमारा पंद्रह। और इसी तरह से इसे देखते हैं, पंद्रह नौ चौबीस और इससे दो घट जाएगा तो बाईस, इसका मान आ गया तो बाईस। निश्चित रूप से इसका दायां पक्ष बड़ा है, तो यहां हम देंगे इस तरह का चिन्ह। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए एक पैटर्न पता कीजिए एवं इनको पूरा कीजिए। तो ये पैटर्न में, पैटर्न पूरा करने वाले प्रश्न में हमें जो पहले शुरुआत में जो पैटर्न दिया गया है इसके नियम को पता करना होगा। अर्थात यह जो सीरीज है, यह जो पैटर्न है, इस, यह कौन सा रूल को, कौन सा नियम को फॉलो कर रहा है।
तो हम देखते हैं सात है, इसके बाद तीन है, इसके बाद माइनस वन है, इसके बाद माइनस पाँच है। तो हम देख रहे हैं सात से तीन के बीच का अंतर है चार, ये चार। फिर अगर तीन से हम चार घटा देते हैं, देखिए तीन घटाओ चार, तो ये हो जाता है हमारा माइनस वन। तो यहाँ भी वही है, चार घट गया। और फिर माइनस वन से हम माइनस पाँच घटाते हैं, माइनस वन से माइनस चार, सॉरी माइनस वन से माइनस चार घटाते हैं तो ये माइनस पाँच आ जा रहा है। अर्थात यहाँ बार बार चार घटाया जा रहा है। तो अब हम, हमें क्या करना है, माइनस पाँच से चार घटाना है, तो ये आ जाएगा माइनस नौ, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा माइनस नौ। पुनः माइनस नौ से हम फिर चार घटाएँगे तो माइनस तेरह, तो ये हो गया माइनस तेरह, है ना, ये माइनस है। और पुनः माइनस तेरह से चार घटा रहे हैं तो माइनस सत्रह, तो ये हो गया माइनस सत्रह। तो ये पैटर्न हमारा बन गया और इस तरह से हम इसे और आगे बढ़ा सकते हैं। अब प्रश्न संख्या दो देखिए, ये माइनस दो, माइनस चार, माइनस छह, माइनस आठ। तो अब यहाँ हम देख रहे हैं ये छोटा होता जा रहा है, यानी ये अवरोही क्रम में है। तो माइनस, यहाँ फिर हम देखते हैं माइनस दो से हम अगर दो घटा देते हैं तो माइनस चार आ जाता है। फिर माइनस चार से दो घटाते हैं तो माइनस छह आ रहा है, माइनस छह से दो घटा रहे हैं तो माइनस आठ आ रहा है। ठीक इसी तरह से हम माइनस आठ से दो घटाएँगे तो माइनस दस हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस दस, और इसी तरह से फिर यहाँ हो जाएगा माइनस बारह, माइनस चौदह। अब अब ये तीसरा नंबर, सॉरी यहाँ दूसरा दिया हुआ है, तीसरा है। आ, तीसरा नंबर है पंद्रह दस पांच शून्य। यहाँ भी ये अवरोही क्रम में है, घटता घट रहा है। तो पंद्रह से हम पाँच घटाते हैं तो दस आता है, दस से पाँच घटाते हैं तो पाँच आता है, और पाँच से पाँच घटाते हैं तो शून्य होता है। तो फिर शून्य से हमें पाँच घटाना होगा, शून्य से पाँच घटाएँगे तो माइनस माइनस पाँच, तो ये हो गया माइनस पाँच। फिर माइनस पाँच से पाँच घटाएँगे तो माइनस दस, और माइनस दस से पुनः पाँच घटाएँगे तो माइनस पंद्रह। तो ये पैटर्न हमारा बन गया।
अब चौथा नंबर प्रश्न देख रहे हैं, माइनस ग्यारह, माइनस आठ, माइनस पाँच, माइनस दो। तो इन दोनों के बीच का अंतर देख रहे हैं। तो हम देख रहे हैं कि माइनस ग्यारह में अगर हम तीन जोड़ दें, माइनस ग्यारह में अगर हम तीन जोड़ दें तो हमारा आ जाता है माइनस आठ, ठीक है। इसी तरह से माइनस आठ में अगर तीन जोड़े तो तीन जोड़ रहे हैं तो ये आ जाता है माइनस पाँच। तो एक इसका रूल हमें पता चल गया कि इसमें हमें तीन जोड़ना है। तो यहाँ हम माइनस दो में तीन जोड़ेंगे, माइनस दो में हम तीन जोड़ते हैं तो ये आ जाता है एक, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा एक। फिर इसमें तीन जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चार, फिर इसमें तीन जोड़ेंगे तो ये सात। अब पांचवा नंबर, माइनस पाँच, माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो। अब आप स्वयं से कर सकते हैं। माइनस चार में हम क्या जोड़ें या घटाएँ कि माइनस चार आ जाएगा। माइनस पाँच में हम अगर एक जोड़ते हैं तो ये हो जाता है माइनस चार, और माइनस चार में हम एक जोड़ते हैं तो ये आ जाता है माइनस तीन, अर्थात इसमें हमें एक जोड़ते जाना है। तो माइनस दो में, माइनस दो में हम एक जोड़ते हैं तो ये आ जाता है माइनस वन, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन, और फिर माइनस वन में हम एक जोड़ते हैं तो ये हो जाता है शून्य, तो ये शून्य और शून्य में एक जोड़ेंगे तो होगा एक। पैटर्न वाले प्रश्नों में हमें क्या करना होता है कि पैटर्न का सबसे पहले नियम पता करना होता है। अगर हमें नियम पता हो गया तो फिर ये बिल्कुल आसान हो जाता है।
प्रश्न संख्या पाँच, किसी मायावी वर्ग में प्रत्येक पंक्ति, स्तंभ एवं विकर्ण की संख्याओं का योग समान होता है। बताइए निम्नांकित में कौन सा वर्ग एक मायावी वर्ग है, यानी मैजिकल, मैजिक स्क्वायर। तो आ, हम देखते हैं इसके पंक्ति में और पंक्तियों को का जो आ, आ, संख्याएँ हैं उन्हें जोड़ के, स्तंभ के संख्याओं को जोड़ के और विकर्ण की संख्याओं को जोड़ के कि क्या वे बराबर आते हैं अथवा नहीं। जिस वर्ग में ये सारे बराबर आएँगे, एक आएँगे, वो मायावी वर्ग अर्थात मैजिक स्क्वायर होगा। तो ये ए नंबर वाले वर्ग का हम चेक करते हैं। ये पाँच माइनस वन माइनस चार, तो ये आ जा रहा है हमारा शून्य, इधर से पंक्ति से इस तरह से जोड़ रहे हैं। अब ये यहाँ भी शून्य हो गया, यहाँ भी शून्य हो जा रहा है। अब विकर्ण जोड़ते हैं तो ये विकर्ण हो जा रहा है, यहाँ भी हमारा शून्य हो जा रहा है, ठीक है। अब इधर से जोड़ते हैं तो ये चार और तीन माइनस चार, माइनस तीन, सात और सात, ये भी शून्य हो गया। यहाँ से भी हम देख रहे हैं तो ये शून्य हो जा रहा है और यहाँ से भी शून्य हो जा रहा है। चलिए अब ये वाला विकर्ण देखते हैं, ये ये वाला विकर्ण है ना, इसको इस विकर्ण को जोड़ते हैं तो ये आ जा रहा है माइनस छ, तो ये तो बराबर नहीं आया, तो ये मैजिक वर्ग, मायावी वर्ग नहीं हो सकता है। अब इसे देखते हैं तो यहाँ पंक्ति इस तरह से हम जोड़ रहे हैं तो ये माइनस नौ आ रहा है, इधर से जोड़ रहे हैं तो भी ये ऐसे जोड़ रहे हैं तो ये माइनस नौ हो गया, और ये जोड़ रहे हैं तो माइनस छः माइनस सात माइनस तेरह हो गया, और इससे चार घटेगा तो माइनस नौ हो जाएगा। अब ये विकर्ण जोड़ रहे हैं, ये विकर्ण एक माइनस तीन और माइनस सात, तो ये भी माइनस नौ हो गया। इधर से जोड़ रहे हैं ऐसे तो ये माइनस नौ हो गया, और इधर से भी जोड़ेंगे ये वाला स्तंभ को तो ये भी माइनस नौ हो गया। अब इस अच्छी चलिए इसे भी जोड़ते हैं, आ, ये, ये इस स्तंभ को जोड़ते हैं तो ये हो जा रहा है, ये भी माइनस नौ। अब ये वाला विकर्ण को जोड़ते हैं, ये ये विकर्ण, तो ये माइनस छ माइनस तीन माइनस नौ हो गया, है ना, तो ये माइनस नौ हो गया। अब हम ये इस पंक्ति को इस तरह से जोड़ते हैं तो ये तो हमने जोड़ जोड़ चुके हैं इस तरह से, है ना, तो ये ये माइनस नौ, ये माइनस नौ, ये माइनस नौ। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि वर्ग बी में हम जैसे भी जोड़ें, पंक्ति वाइज जोड़ें या स्तंभ में जोड़ें या विकर्ण जोड़ें, सभी में माइनस नौ आ रहा है, अर्थात एक आ रहा है। तो हमारा आ, मायावी वर्ग कौन है? ये बी वाला है।